हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज बिजलानी फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। दोस्तों, काफ़ी ही क्यूरीज आ रही थी, स्पेशली जो MICROSOFT का डील हुआ है। बहुत सारे मेरे जो फॉलोअर्स हैं, जो मेरे वेल विशर्स हैं, कंटिन्यूसली मुझे कॉल कर रहे थे, मैसेजेस कर रहे थे, पंकज जी एक और डील हुई है, उसके बारे में बताइए, MICROSOFT ने और बड़ा पार्सल लिया है। तो सच बताऊं तो मुझे पता था और उस समय फर्स्ट वीडियो में सामने आ नहीं पाया, बट आज उसके ऊपर हम लोग डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं कि MICROSOFT का एग्जैक्टली वो कौन सा पार्सल है और अभी MICROSOFT का टोटल कितना लैंड हो गया है और ये किन से लिए MICROSOFT ने। अभी एक्चुअली फ्रेंड्स अगर सच बताऊं तो इसके ऊपर जो आर्टिकल्स आ रहे हैं किसी में भी मेरे को पूरी सच्चाई नहीं दिख रही है। मतलब कोई भी अपने हिसाब से पब्लिश कर रहा है, कोई भी फैक्ट चेक नहीं करता है कि भाई क्या हुआ क्या है, डील एग्जैक्टली है कहाँ पे। मैंने तो लास्ट टाइम आपको ये भी बताया था कि एग्जैक्ट लैंड कहाँ पे अवेलेबल है। तो इस बार भी हम पूरा डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं और I think ये डिस्कशन के बाद जो MICROSOFT से रिलेटेड चीज़ें हैं मेरे एंड से तो मतलब मैंने ट्राई किया है कि पूरा मतलब एक फुल आइडिया दे दूं अपने व्यूअर्स को कि एग्जैक्टली क्या हुआ है, कैसे हुआ है और ये सब चीज़ें मतलब जो हुई है, कितनी जगह ली है MICROSOFT ने, क्या रेट से ली है, वो सब हम लोग डिस्कशन करेंगे और उसके ऊपर मैं आपको पूरे फैक्ट्स एंड फिगर्स भी बताऊंगा। तो एक काम करता हूँ, मैं आ जाता हूँ स्मॉल स्क्रीन पे और बिना टाइम वेस्ट किए डायरेक्टली हम लोग चलते हैं डिटेल्स पे। तो फ्रेंड्स अभी ये मैं डायरेक्टली इंडेक्स टू लेके आया हूँ, Indo Global Infotech City LLP करके, जिसके डायरेक्टर है मनोज हिंगोरानी। आप देखेंगे लियून देनार। तो इन्होंने भी अपना पार्सल दिया है MICROSOFT को। लोकेशन इज ऑलमोस्ट सेम जो हमने डिस्कस की थी लास्ट टाइम, उसको लग के ही इनका भी पार्सल था इंडो ग्लोबल इन्फोटेक एलएलपी के नाम से, तो इन्होंने दिया है लैंड पार्सल। और अगेन दस्तावेज करुण घेनार, Microsoft corporation India private limited, same company same PAN card जो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था। अगर किसी ने नहीं देखा है लास्ट वीडियो तो ज़रूर उसका मैं लिंक भी ऐड कर दूंगा, आप ज़रूर देखिए। तो MICROSOFT ने एक्चुअली एक पार्सल नहीं लिया है, MICROSOFT ने दो पार्सल लिए और दोनों पार्सल्स का एरिया भी मैं एग्जैक्ट बताने वाला हूँ और पूरा डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। और इसके जो सर्वे नंबर है, अभी जो ये Indo Global Infotech City LLP के सर्वे नंबर है Two fifty one, two fifty two, two fifty three, तो तीन सर्वे नंबर है। पहले जो हम लोगों ने डिस्कस किया था वीवा हाईवेज, जो अशोका बिल्डकॉन लिमिटेड कंपनी की सब्सिडरी थी, उसका था 251। तो अभी 251, 252, 253 का भी कुछ पार्ट MICROSOFT ने लिया है as per as the information available online. तो इसमें आप देखेंगे कि जो डॉक्यूमेंट हुआ है लास्ट मंथ में ही हुआ है, अगस्त 20 तारीख को ये डॉक्यूमेंट हुआ है। और टोटल डील है ये 520 करोड़ की, और इसमें टोटल कितना गया है 550 आर जो इंडो ग्लोबल्स ने दिया है। टोटल दोनों का ही टोटल करेंगे और उसके बाद हम मैं आपको बताऊंगा कितने एकड़्स है और कितने स्क्वायर फीट है। तो अभी एक काम करते हैं, हम लोग वीवा हाईवेज का भी इंडेक्स टू ओपन कर लेते हैं, क्योंकि दो इंडेक्स टू है। ये वीवा हाईवेज का है। वी, वीवा हाईवेज का भी उसमें थोड़ा सा मेरे ख्याल से लिटिगेशन था, तो उसमें पहले तो उन्होंने कैंसिलेशन डीड की है, किसी के डॉक्यूमेंट्स थे तो वो पहले क्लियर किया है MICROSOFT ने, फिर डॉक्यूमेंट किए हैं सेल डीड के। तो ये कैंसिलेशन डीड का भी मैंने आ, इंडेक्स टू निकाला हुआ है, और ये सेल डीड है वीवा हाईवेज का। इनका 513 गुंठे का जगह था और ये चार सौ तिरपन करोड़ में डील हुआ है। और इसमें अभी जो ये सब वीवा हाईवेज की तरफ से जितने भी लोग थे, क्रिकेट कुमार मोदी जो पावर ऑफ अटर्नी होल्डर थे, उन्होंने स्मित्रा अग्रवाल जी को, जो कि one of the director levels पे हैं MICROSOFT में, उनको पावर ऑफ अटर्नी दी रहेगी, तो उन्होंने ही साइन की होगी as per as my knowledge, I can be wrong also. तो ये पूरा डील हुआ है और इतने का स्टैम्प ड्यूटी भरा है, ये आप देख सकते हैं कि 27 करोड़ 18 लाख का। और ये ये डील हुआ है सितंबर में, 5 सितंबर को ये डील हुआ है, वो 20 अगस्त को, ये 5 सितंबर को। तो होता होता क्या है दोस्तों, जो बड़ी कॉर्पोरेट डील्स होती हैं उसमें कंपनी क्या ट्राई करती है कि ज़्यादा मार्केट में न्यूज़ ना उड़े, क्योंकि उनका एक्विजिशन बड़ा रहता है ना। अभी जैसे इन्होंने पहले इंडो का एक्वायर किया, फिर वीवा का एक्वायर किया, और उसमें बहुत सी चीज़ें हुई हैं। See when you are acquiring a big parcel, उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी आती हैं, अप्स एंड डाउन्स भी आते हैं। Doesn't matter you are Microsoft और इन वर्ल्ड्स नंबर वन कंपनी। तो MICROSOFT को भी बहुत प्रॉब्लम्स आई हैं इसमें, जो मेरे को इंडेक्स टू या जो ने जो भी मैंने सर्च किया, उन्होंने कैंसिलेशन डीड करवाई हैं, कुछ लोगों के उसमें हक रहेंगे या कुछ लोगों का, जैसे ये आपको डिटेल दी रही है कि I don't want to take the names, but ये सब उन्होंने कैंसिलेशन डीड की हैं और इसके ऊपर लिस्ट पेंडेंसी भी थी, वो भी क्लियर की है। तो ये सब मैंने इंडेक्स टू डाउनलोड किए जस्ट because कि मैं आपको दिखा सकूँ। ये पूरी लिस्ट ऑफ इंडेक्स टूज है उस जो MICROSOFT के आ, डील से रिलेटेड है, ये सब उन्होंने क्लियर करके लिया है पूरा काम। और लीज पेंडेंसी भी थी उस प्रॉपर्टी को, उसको भी क्लियर किया है। वीवा हाईवेज वाली प्रॉपर्टी पे इंडो ग्लोबल तो क्लियर थी। तो ये सब चीज़ें उन्होंने की है और उसके बाद इतना बड़ा डील हुआ है। और टोटल जो डील अगर देखें as per as the amount available, एक तो 520 करोड़ का डील है जो कि है इंडो ग्लोबल्स के बिहाफ में 520 CR, और एक है चार सौ तिरपन करोड़ की डील है, चार सौ तिरपन। तो टोटल ऑन पेपर के हिसाब से nine nine seventy three crore की ये डील हुई है टोटल। और तो अगर आप देखेंगे टोटल इसमें नौ सौ नाइन सेवेंटी थ्री करोड़ की टोटल इसमें डील हुई है। और टोटल इस, इस मतलब गुंठे में अगर मैं देखूं कितना माल गया हुआ है तो आप देखेंगे ऑलमोस्ट एक हज़ार वन थाउजेंड सिक्सटी थ्री गुंठा, क्योंकि इंडो ग्लोबल ने बेचा है ऑलमोस्ट फाइव फिफ्टी वन गुंठा पकड़िए, और वीवा हाईवेज ने बेचा है पाँच सौ तेरह गुंठा। तो टोटल मेरे ख्याल से जो होता है वन थाउजेंड सिक्सटी फोर गुंठे की डील है, वन थाउजेंड सिक्सटी फोर। तो ऑलमोस्ट, और लोग रेट भी सही नहीं बता पाते। अब सिंपल कैलकुलेशन है, आप कैलकुलेट करेंगे तो ये ऑलमोस्ट नौ हज़ार नाइन्टी टू हंड्रेड के हिसाब से गुंठे का रेट आता है, और स्क्वायर फीट का कैलकुलेट करेंगे तो थोड़ा उसी नौ हज़ार के आसपास का डील आता है। गुंठे के हिसाब से देखेंगे तो नाइन्टी टू हंड्रेड के आसपास आता है। तो अभी ये जो दो पार्सल्स हैं वो मैंने निकाले भी हैं एग्जैक्टली कहाँ पे आते हैं और पूरा डिटेल के साथ। ऐसा भी नहीं कि आपको मेरे को सिर्फ ऊपर ऊपर से बताना है, पूरा डिटेल के साथ मैं आपको बता रहा हूँ। और अभी ये जो पहले इसकी बात, बात करते हैं, इंडो ग्लोबल्स की जो डील हुई है MICROSOFT के लिए, तो MICROSOFT ने ऑलमोस्ट इकतीस करोड़ अठारह लाख का स्टैम्प ड्यूटी भरा है, तीस हज़ार रजिस्ट्रेशन चार्जेस भरा है। और इनके में इनके में आपको मैंने बता दिया, वीवा हाईवेज का तो मैंने लास्ट टाइम भी कवर किया होता। तो ये जो सब कंपनीज भी मैंने निकाली, एक्चुअली देखिए अभी जिनके नाम पे कंपनीज रजिस्टर्ड थी उनका मैंने पूरा डिटेल भी निकाला। ये जो इंडो ग्लोबल्स का ये हुआ है, ये मनोज हिंगोरानी करके हैं, उनकी वो बिल्डर ही रहेंगे, उनके नाम पे मल्टीपल कंपनीज भी रजिस्टर्ड है, तो ये पब्लिक डोमेन पे अवेलेबल ही है। और जो जिन्होंने साइन किया है किनका, MICROSOFT का, स्मिता अग्रवाल का भी मैंने कहा, she is the director in Microsoft. तो अभी ये पार्सल हमने लास्ट टाइम भी डिस्कस किया था, जो मैंने मार्क किया हुआ है। This was the own by Viva Highways, जो अशोका बिल्डकॉन लिस्टेड कंपनी थी। अभी जो पार्सल, दूसरा पार्सल है इंडो ग्लोबल, वो इसको लग गई है। ये वाला पार्सल देख रहे हैं, ये है गट नंबर 251 और ये ये 252 है, ये वाला, ये इसके नीचे 251। और जो मैंने आपको रेड रोड बताया था, डायरेक्ट आता है यहाँ से लक्ष्मी चौक से ये रोड आता है, और ये पूरा पार्सल ही है। अब ये पूरा पार्सल ही MICROSOFT ने एक्वायर किया है। ये अभी पूरा मैंने मार्क किया है। इसमें हो सकता है कि ये जो पीछे का है 253 का अभी कम एरिया भी हो सकता है, क्योंकि उस हिसाब से देखें तो यहाँ पे एरिया ज़्यादा आ रहा है, जो कि मैंने मार्क किया हुआ है। एक्चुअली में एरिया कम है। तो ये सब चीज़ें हैं, और मैं आपको इसमें एग्जैक्टली आपको वो भी दिखा देता हूँ कि डीपी प्लान में किस तरह से चीज़ें दी हुई हैं। ये आप देखेंगे डीपी प्लान है, ये ये हिंजवडी का डीपी प्लान है। और ये जो मैंने कर्सर रखा है ये लक्ष्मी चौक है, यहाँ से आते हैं। पहले हम लोगों ने 251 कवर किया था, अभी 252 ये है जो आप कर्सर देख रहे हैं, और उसको लग के 253 ये वाला पार्सल है। तो तो ये सब चीज़ें, और इसका मैं लग के भी आपको दिखा सकता हूँ। हिंजवडी का मैंने पूरा डीपी प्लान निकाला हुआ है। अभी आप देखेंगे इसमें जो मैंने कर्सर रखा है ये 253 का कुछ पोर्शन है, और ये हिंजवडी का मेन रोड है जहाँ से ये मेट्रो का मार्किंग किया हुआ है। This is the Hinjewadi's main road, और ये डीपी रोड जो इस रोड पे आगे जाके MICROSOFT का जगह है। तो इस तरह से ये पूरा कनेक्ट करना पड़ता है, काफ़ी मेहनत का काम रहता है। व्हेन यू आर फाइंडिंग और when you are doing the research, आपको डीपी प्लान्स होने चाहिए, आपको इंडेक्स टू मैच करना पड़ता है, आपको गांव नकाशा मैच करना पड़ता है। वो सब मैच करने के बाद मैं इस कंक्लूजन पे आया हूँ, और ये सब मैं जो डिटेल दे रहा हूँ प्रिसाइजली विथ फैक्ट्स दे रहा हूँ। अभी होता क्या है, मैंने बहुत सारे आर्टिकल भी पढ़े, मैं समझ में नहीं आता ये किस हिसाब से इतने बड़े बड़े मीडिया हाउस कुछ भी लिखते हैं, और जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स भी हैं वो अपने हिसाब से I don't know कि क्या कैलकुलेशन करते हैं, किस हिसाब से वो इन्फॉर्मेशन लेके आते हैं। बट मैं जो भी है फ्रेंड्स आपके सामने प्रेसाइज इन्फॉर्मेशन लेके आ रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि <laughs> इसमें मेरा पर्सनल कुछ फ़ायदा है। हाँ, अगर मैं थोड़ा बहुत उन्नीस बीस गलत भी हूँ तो you can correct me, but I tried my level best. ये मैंने मार्क करके भी आपको बता दिया कि जगह कहाँ पे है। अभी आप देखेंगे, आप बोलेंगे कि ये तो पूरा बड़ा पार्सल आ रहा है। टोटल अगर देखेंगे तो जो MICROSOFT का है ऑलमोस्ट ग्यारह हेक्टर का जगह है, लेकिन इसमें तो चौदह पॉइंट छिहत्तर हेक्टर आ रहा है। उसका रीज़न ये है, जो 53 है, गट नंबर 253, ये जो मैंने कर्सर रखा है, इसका उन्होंने पार्ट लिया है, वो आपको इंडेक्स टू में भी दिखेगा। ये देखिए 251, 252, 253 ऑब्लिक वन, तो उसका उन्होंने पार्ट लिया है, पूरा नहीं लिया है, तो इसलिए इसमें मैप में ज़्यादा आ रहा है और एक्चुअल में उनका कम है। ग्यारह हेक्टर का ऑलमोस्ट उनका जगह है, ग्यारह हेक्टर से थोड़ा कम है। मतलब आ, मैं आपको एग्जैक्ट एकर्स भी बता देता हूँ विद अ फैक्ट्स कि MICROSOFT ने एग्जैक्ट कितना एकड़ लैंड एक्वायर किया है। तो ये सब डिटेल्स कैलकुलेट करनी पड़ती हैं एग्जैक्टली, उसके बाद ही मैं आपको बता सकता हूँ। ऑलमोस्ट MICROSOFT का छब्बीस पॉइंट छः एकड़ का लैंड है एज पर एज ये दो इंडेक्स टू के हिसाब से। वो मैंने कैसे निकाला, मैंने ये जो क्षेत्रफल है जो आप देख रहे हैं उसमें लिखा है 550.8, आप इसको 551 पकड़िए, और जो दूसरा क्षेत्रफल है, दो ही इंडेक्स टू है जो काम के हैं, बाकी उनके उन्होंने क्लियर करते समय मल्टीपल इंडेक्स टू हैं, बट जो सेल डीड के इंडेक्स टू है हमें वही कंसीडर करने हैं। हाँ, अगर किसी का कैंसिलेशन डीड हुआ है, लीज पेंडेंसी का क्लियरेशन लिया है, वो अलग चीज़ है। पाँच सौ इक्यावन प्लस पाँच सौ तेरह आप करेंगे तो टोटल आएगा एक हज़ार चौंसठ गुंठे। एक हज़ार चौंसठ डिवाइड बाय चालीस करेंगे तो छब्बीस पॉइंट छः एकड़ का लैंड लिया है, जो कि एज पर एज मतलब एक बड़ा पार्सल होता है छब्बीस पॉइंट छः एकड़। ये आपको कोई नहीं बताएगा प्रिसाइसली। में मैंने बहुत सारे मीडिया हाउस के आर्टिकल भी पढ़े तो उसमें प्रिसाइसली किसी ने कुछ भी नहीं बताया है, सब अंदाज पंची न्यूज़ दी हुई है, प्रिसाइसली कुछ भी नहीं बताया है। और ये सब मैंने पहले सात बारह देखे, फिर मैंने इंडेक्स टू फाइंड आउट किए, और फिर मैंने ये पूरी लिस्ट बनाई हुई है आपके सामने इंडेक्स टू की, और I am showing you. तो आई होप मैं कुछ डिटेल आपको इंसाइट दे पाया हूँ। तो ऑलमोस्ट छब्बीस पॉइंट छः एकर्स का पार्सल MICROSOFT ने ख़रीद लिया है, MICROSOFT का सेल डीड हो गया है। इसमें अभी आप देखेंगे एकर्स में इसमें आ रहा है ऑलमोस्ट चौदह पॉइंट छिहत्तर, इसको कम हो जाएगा। मतलब ये अगर आप देखेंगे तो ये जो गट नंबर 253 है उसमें से उन्होंने पूरा नहीं लिया है, कम लिया है, तो ये कम हो जाएगा यहाँ से। तो ये मैं कंप्रेस कर देता हूँ, इसका कुछ ही पार्ट रहेगा। तो इस तरह से आप करेंगे तो ये ऑलमोस्ट इस तरह का ये पार्सल है MICROSOFT का। देखिए कम हो रहा है एरिया, तो ये ऑलमोस्ट इस हिसाब से उन्होंने पार्सल लिया हुआ है। और यहीं से रिंग मेट्रो भी जा रही है, मेट्रो के एरिया से भी कनेक्टेड है, मेट्रो के एरिए के सर्कल में भी आता है। जो मेट्रो का एफएसआई रेंज रहता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखने के लिए बहुत है फ्रेंड्स, अगर आप मतलब मेरे को दूसरे काम भी रहते हैं, मैं आपको बताना चाहूँ तो बहुत कुछ मैं बता सकता हूँ। अभी उन्होंने 253 जो मैंने कर्सर रखा है, ये मेट्रो के जो सर्कल में जहाँ पे एफएसआई ज़्यादा मिलता है उसमें भी आता है, तो मे बी वो भी रीज़न हो सकता है उन्होंने 253 भी क्यों लिया है, क्योंकि उन्हें एफएसआई ज़्यादा मिलेगा और एक मैसिव बिल्डिंग आ सकती है MICROSOFT की। एंड मेट्रो से हार्डली आप डिस्टेंस देखेंगे तो बहुत ही कम डिस्टेंस रहेगा। चलिए मेट्रो से भी डिस्टेंस कैलकुलेट कर लेते हैं। ये MICROSOFT का पार्सल है, मेट्रो से अगर डिस्टेंस देखते हैं ऑलमोस्ट 1300 फीट का डिस्टेंस है, मीटर्स में ऑलमोस्ट और कम आ जाएगा, फीट्स में तो 1300 फीट्स का फासला है। और अभी जो ये पार्सल भी लिया है उन्होंने 253, इससे तो और मतलब कनेक्ट कनेक्टिविटी के हिसाब से और नज़दीक हो जाता है वो मेट्रो के सर्कल से, उस पॉइंट से अगर कैलकुलेट करेंगे तो और नज़दीक हो जाता है, उस पॉइंट से तो 700 फीट ही है, तो शायद इसलिए उन्होंने 253 भी एक्वायर किया है। और इसके आसपास में क्या है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, ये प्राइड पर्पल का टाउनशिप है। सामने का लैंड मुझे फाइंड आउट करना पड़ेगा किसका है, वो कर सकते हैं हम, बट पीछे ये प्राइड पर्पल का प्रोजेक्ट बना हुआ है पीछे। तो अब थोड़ा देखेंगे तो ये ऑलरेडी कंप्लीटेड प्रोजेक्ट है, और फिर विप्रो का पार्सल है, विप्रो की ऑफिसेस हैं। और ये मेन अभी जो स्टेशन बन रहा है, और यहाँ पे क्रोमा वगैरह है। ये रोड मैं आपको बता देता हूँ, आप समझ जाएंगे। यहाँ से आप आते हैं, ये एक एम्स्टर्डम करके होटल है, और ये पूरा यहाँ पे कॉम्प्लेक्स बना हुआ है। नीचे अभी यहाँ पे क्रोमा वगैरह भी आ गया है। और एग्जैक्टली मैं दिखा देता हूँ क्योंकि बहुत सारे डाउट्स हैं लोगों को, ताकि मैंने सोचा कि ये ऐसा वीडियो बनाते हैं कि सारे डाउट क्लियर हो जाएं। अभी ये टर्न दिख रहा है आपको, टर्न यहाँ पे ये MICROSOFT का लैंड शुरू हो गया यहाँ से। ये टर्न यहाँ से ये लक्ष्मी चौक जाता है, राइट लेंगे तो, बट हमें जाना है MICROSOFT की तरफ। ये MICROSOFT का लैंड शुरू हो गया। ये जो पत, ये जो आपको दिख रही है wall, this is own by Microsoft now. ये MICROSOFT का लैंड है ये पूरा। और ये जो टावर्स आपको दिख रहे हैं, ये जहाँ पे मैंने कर्सर रखा है, ये प्राइड पर्पल टाउनशिप है, एंड दिस इज MICROSOFT, जो कि मैंने मैप में भी दिखाया। और बहुत ही ईजी है फाइंड आउट करना। आप अगर देखेंगे ये पूरे सामने से पतरे लगे हुए हैं, वॉल कंपाउंड की हुई है।
This all parcel is own by Microsoft. ये आप देख रहे हैं गेट लगा है, कंटेनर पड़े। अभी आप जाएंगे तो उस पर लिखा रहेगा इंडो ग्लोबल या अशोका बिल्डकॉन, वीवा हाईवे, जिनसे इन्होंने ख़रीदा है। बहुत मैसिव डील है, हज़ार करोड़ की डील है ऑलमोस्ट। स्टैम्प ड्यूटी वगैरह मिलाएंगे तो और ज़्यादा ग्यारह सौ करोड़ के आसपास जाएगी। और ये ऑन पेपर है। I don't know settlement के लिए उन्होंने किस किस को पैसे दिए हैं, जो कन्वेंस डीड की है, लीज पेंडेंसी क्लियर की है, बहुत सारे कैंसिलेशन डीड किए हैं, तो वो सब उन्होंने क्लियर किया है। Hats off to the Microsoft team, they have done a good acquisition. मतलब बहुत ही प्राइम एक्विजिशन उन्होंने किया है। और यहाँ पे बहुत ही प्राइम, यहाँ पे लोग बोल रहे हैं data center, I don't think data center आएगा यार। देखो पार्सल का लोकेशन देखो, मेट्रो से कनेक्टेड है, पीछे विप्रो है, थोड़ा ही आगे इन्फोसिस है। This is the hub. मेरे को लगता है ये तो डायरेक्ट बिल गेट्स ने ऑर्डर दिया रहेगा, I want a parcel in Hinjewadi because the metro is coming, congestion is going to over. तो वो सब सोच के I think एक मैसिव मैसिव ऑफिस यहाँ पे आएगा और it will be a good thing for overall Pune market. And तो ये सब था दोस्तों, मैंने आपको सब बताया भी और सब मैं अपनी रिस्क पे बताता हूँ। तो प्लीज़ आप सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और कमेंट कीजिए। तो ये पूरा पार्सल है MICROSOFT का, यू कैन सी। तो I hope मैं ज़्यादा से ज़्यादा इंसाइट दे पाया हूँ। तो ये था टोटल MICROSOFT का डिटेल में, कहाँ कहाँ पे MICROSOFT ने लिया, क्या क्या किया और इस तरह से उन्होंने पूरा ये लैंड एक्वायर किया है। तो थैंक यू सो मच. अभी तक आप इस वीडियो में बने हुए हैं तो that means you like me, you like my videos और मेरे एफर्ट को आप कहीं ना कहीं अप्रिशिएट कर रहे हैं। Thank you so much, have a good day, bye, take care. Like this video, share with your friend, do comment and have a good day, bye, take care.